नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS Mahisaini. दोस्तों हम सप्तम अध्याय अनुरक्षीय वृद्धि का पार्ट फर्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं। इस पार्ट फर्स्ट में कुछ टॉपिक मिस हो गए थे, वो मैं आपको बता दूं पहले। तो इस जो इस पीडीएफ में नहीं है, मैं आपको पहले बता दूं, ये पीडीएफ बिल्कुल शॉर्ट पीडीएफ है, तो इसका तो कुछ मतलब लेफ्ट करना ही नहीं है, कुछ भी नहीं छोड़ना इस पीडीएफ से, तो एक भी अक्षर है ना, एक भी लाइन। लेकिन आपको अपनी जो मेन बुक है उसका भी अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि ये ओनली पास होने के लिए जो स्टूडेंट कमज़ोर होते हैं ना, जो वीक होते हैं, वो समझ नहीं पाते, बड़ी बुक से स्टडी नहीं कर पाते, उनके लिए है। अगर आपको और नंबर अच्छे नंबर लाने हैं, टॉपर की श्रेणी में आना है और अच्छे नंबर लेने हैं, तो आपकी मेन बुक को स्टडी करना। ये ओनली समझने के लिए है, और जो कमज़ोर बच्चे हैं जो समझ नहीं पाते, पूरा नहीं पढ़ पाते, उनको पास होना होता है, उनके लिए। तो इसमें एक टॉपिक रह गया था कि विषदाता के लक्षण। अब इसमें कोई आया ही नहीं। विषदाता मैंने आपको बताया था जब फर्स्ट पार्ट कराया था कि राजा महाराजाएं विष की परीक्षाएं करते थे, क्योंकि वो वैद्य रखते थे, उनके राजा महाराजाओं को ही ज़्यादा डर रहता था जहर देने का। तो जो विषदाता है ना, जो विष देने वाला, उसके क्या लक्षण है? तो आपको पता है जो व्यक्ति विष देने वाला है तो उसको डर लगेगा, उसको पसीना आएगा, उसके हाथ पैर कांपेंगे। मतलब कोई व्यक्ति किसी को जहर दे रहा है तो आप मूवियों में भी देखते होंगे ना, फिल्मों में देखते होंगे, कोई व्यक्ति मान लो चाय में जहर मिलाता है तो वो किसी तरफ टकटकी लगा के देखता रहता है, वो कांपता रहता है कि पकड़ा नहीं जाए। इस तरीके से वो लक्षण है जो अपने हिसाब से आप लिख भी सकते हो। जो मतलब आयुर्वेदा एक क्या बोलते हैं उसको, अपने लाइफ में ही है सब कुछ आयुर्वेदा का, तो उसको अनुसरण करके भी लिख सकते हो। तो विषदाता का लक्षण क्या है कि वह घबराएगा, उसके हाथ पैर कांपेंगे, पसीने से लथपथ रहेगा, डरता रहेगा, इस तरह के लक्षण लिख सकते हो विषदाता के, ठीक है। और इसमें एक मैंने परिभाषा बोली थी, गंडूस की परिभाषा। मैंने बोला था कि औसत द्रव को मुंह में इतना भर लेना कि वो द्रव को हिलाया जा सके, तो ये परिभाषा एक गलत थी। मैंने क्या कवल की परिभाषा बोल दी थी। गंडूस की परिभाषा ये है, सही मैं बताता हूँ आपको गंडूस की परिभाषा। गंडूस औसत द्रव को मुंह में इतना भर के रखना कि उसको हिलाया ना जा सके, मतलब नहीं हिलाया जा सके, ओनली मुंह में भरा उस द्रव को और कुछ देर रखने के बाद में बाहर निकाल दिया। और जो मुंह औसत द्रव को इतनी धारण करना और मुंह में हिलाना, उसको कवल बोलते हैं। तो मैंने उसके वीडियो के कमेंट में भी उसको मैंने पिननेट करके, मतलब हाईलाइट कमेंट करके मैंने बता दिया था, और मैंने इस वीडियो में भी बता दिया।